सो वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम लाल है और आज के इस मेक Knowledge Free कैंपेन में हम देखेंगे कि ओला में हम किस प्रकार एक राउंड ट्रिप बुक कर सकते हैं। हाल ही में मुझे एक मैडम ने सवाल पूछा था कि वो अपने बच्चों को स्कूल में भेजना चाहती है और फिर उसी गाड़ी से वापस अपने घर पे आना चाहती है, तो ओला के माध्यम से ये कैसे किया जा सकता है, ये उनका सवाल था और आइए आज देखते हैं कि कैसे करते हैं। तो जैसे कि मैंने ओला ऐप इंटरफेस ओपन किया है, यहाँ पे आप obviously pre owned food rentals ये नहीं, नॉर्मल डेली राइड आपको सेलेक्ट किए रखना है और यहाँ से आपका पिकअप पॉइंट। तो मान के चलिए कि मुझे भी अपने बच्चे को स्कूल पे लेके जाना है, तो मैं सबसे पिकअप पॉइंट पहले तो घर का दे दूंगा कि घर पे गाड़ी जो है वो मेरे यहाँ पे आ जाए। और फिर डेस्टिनेशन में मान के चलिए कि यहाँ पे आप अपना स्कूल का एड्रेस या जहाँ पे आपको डेस्टिनेशन देना है वो आप दोगे। तो ठीक है, ये डेस्टिनेशन तो आपने दे दिया, लेकिन ये राउंड ट्रिप होना है, यानी आपको यहाँ पे आपको वापस घर पे भी आना है। तो फिर से डेस्टिनेशन की तरफ जाइए और ये प्लस पॉइंट जो है इसको सिलेक्ट करिए और यहाँ पे ऐड अ स्टॉप, और ये ऐड अ स्टॉप फिर से आप मेरे घर के तरफ, यानी कि मैं अपने घर से स्कूल और स्कूल से फिर से घर। अब मैंने कंफर्म रूट करना है। एक ध्यान रखना कि आप अपने जो भी स्टॉप है वहाँ पे आप दो मिनट तक ही रुक सकते हैं। और उसके बाद बाकी का प्रोसेस तो वही है जो सिंपल प्रोसेस रहता है कि आप कोई भी अपना मिनी माइक्रो प्राइम सेडान या कोई भी अपना राइड चॉइस कर लीजिए। तो यहाँ पे फिर आप बुक कर लेंगे, फिर आपको यहाँ पे लिखा आ जाएगा कि क्या क्या प्रिकॉशंस लेना है। तीन लोग लेके आप जा सकते हैं। तो अब यहाँ पे कांटेक्ट कर रहा है ड्राइवर्स को और आप देख सकते हैं ओ टी पी आ गया, ग्यारह मिनट के दूरी पे है गाड़ी। गाड़ी है फोर फोर नाइन सिक्स। गाड़ी जब आ जाती है तो मुझे स्टार्ट वन टाइम पासवर्ड यानी सिक्स फाइव वन ज़ीरो उनको देना होता है। हर स्टॉप में मुझे अलग से लाइक पासवर्ड या स्टार्ट ओ टी पी नहीं देना होता, तो ये ध्यान पे रखिए। तो अभी आप लाइक आपको पिकअप पॉइंट पे चले जाना है, यानी घर के नीचे मैं चले आऊँगा। उसके बाद मैं जो है अपने ड्राइवर को ये दे दूँगा और फिर ड्राइवर जो है मुझे लेके जाएगा और फिर वापस छोड़ के भी आएगा मुझे घर पे। तो अगर आपको हमारा आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ, परिवार वालों के साथ ज़रूर शेयर करें। कई लोग ऐसे हैं जिनको शायद ये छोटे-छोटे चीज़ें या ऐप के माध्यम से छोटी चीज़ें करने में शायद कुछ दिक्कतें आती हों। अगर आपको भी कोई ऐप में कोई परेशानी हो रहा है और ख़ासकर ओला को लेके, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख भेजें। हम कोशिश करेंगे कि आपको बता सके कि क्या किस तरीके से उसको सुलझाया जा सकते हैं। गाड़ी में आप जो है आराम से लाइक इस तरीके से to and fro ride आराम से बुक कर सकते हैं। अंटिल नेक्स्ट टाइम, मैं अमनान आपसे अलविदा लेता हूँ।